हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक क्रेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मुहन तथा वैसन मुक्ति तक ग्या हूं महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं हमार यहां दो हॉस्पिटल है जहां मनोरुगन तथा वैसनी लोगों को भरती करके उनका इलाज करते हैं एक हॉस्पिटल में रिषिदारों के साथ में पेशन को भरती करते हैं और दुसरा हॉस्पिटल है जहां बिना रिषिदार पेशन को भरती करते हैं आज मैं आपको उताने माला हूँ depression के disease के बारे में क्या आपको नीन नहीं आती क्या आपकी नीन बार बार उखड़ जाती है निकल जाती है क्या आपको भूख नहीं लगती क्या आप चिड़ड़ हो जाते हो कि आपका मन उदास है और रोना आता है हो सकता है कि आप depression के disease के शिकार हो गए depression ऐसी एक बिमारी है कि जो मन को होती है psychological illness है और उसका impact सारे शरीर के उपर होता है मतलब दिल से लेके, हाट से लेके, पेट में या सभी मतलब पूरे body के उपर depression का असर होता है डिपरेशन का कारण है एक तो chemical imbalance कि जहाँ chemical लोचा जिसको बोलते है chemical imbalance है जिसके वाचे से depression होता है और काफी सारे ऐसे कारण दिये हुए जिससे भी depression आ सकता है जैसे कि बड़ी कोई घटना घर में होई किसकी मृत्य हो गई बहुत पैसे का नुकसान हो गया पैसा लॉस कर लिया यहां कोई जगड़ा हो गया किया रिष्टे में कोई प्राब्लेम आ गया तो ऐसे इसमें डिप्रेशन आ जाता है और उसका में जो है वो उदास लगना रोना उसमें कभी-कभी खुदकुशी करने का भी उसका मन करता है लोग पूछते कि वह डिप्रेशन के व्यक्ति को कैसा पहिचाने हमारे घर में कोई यही व्यक्ति है उस उसको उचाड रहेंगे या निन बराबर निन नहीं लेगा और चलना धिरेदेरे बैठेना दिरेए मतलब एसा आदमिें देख़े अपने को लगता है कि नहीं इसको डिप्रेशन होगा उसका अपचन भी होते रहता है उसको ऐसी चूजें होसको आननत नहीं आता उसकी मेम एक तो blood pressure हो सकता है heart के problem हो सकते हैं पचन जो है पचन शक्ति हमारी कमजोर हो जाती है और हमको weakness आ जाता है कुछ काम करने के इच्छा नहीं होती बच्चों में डिप्रेशन आता है उसमें पालक वरकर सजग नहीं रहता है लोगों को ऐसा रहता है कि नहीं बच्चों में कैसा depression आ सकता है मगर बच्चों में भी depression आता है और बच्चों में depression कैसा दिखाई देता है कि बच्चा पढ़ाई नहीं करता बच्चा स्कूल में जाना अवएड करता है उसको यार्दाश उसकी कमजोर हो जाती है उसको बहुत बड़ा pressure लगता है पढ़ाई का मांक्स का कैसी प बच्चे को और उसकी वज़े उसका तांतना हो सकता है उसके उपर डिमांड समने डाली तो उसकी वज़े से depression आ सकता है तो पालग लोगों ने मतलब आपक ने उसका ख्याल रखना ज़रूरी है अब लोग में पूछते कि भी depression का एलाज कैसे करेंगे तो depression का एलाज करने के लिए एक तो दवाईया है जिसको anti-depressants बोलते है जो हम देते है अलग-अलग तरी की दवाईया है कि जो देते है तो depression अच्छा हो जाता है और anti-depressants जो दवाई या hypnotherapy किया तो बहुत अच्छा है हमारा एक program है जो program में हम व्यक्ति को counseling करते हैं उसको 10 session देते है counseling के या hypnokounseling के और फिर वो 10 session में उसको धिरे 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 depression के बाहर निकालते है वैसे हम उनको बोलते हैं कि निगेटिव चीजे मत देखो टीवी के ऊपर कोई निगेट लोगों से बात मत करो निगेटिव चीजे मत बोलो या फिर मतलब ऐसा कोई करो कि जिससे आपको स्पूर्ती मिलेगी अच्छी cassette मतलब motivational cassette सुनो motivational videos देखो अच्छे लोगों के साथ में रहो और जो चीज आपको प्रेना देती है तो वो करो ऐसा कि music आपको अच्छा लगता ह तो music सुनो हसना laughter clubs है laughter club में आप जाते हो वहां बहुत हसते हो लोग न तो उसमें भी लोगों को बहुत फायदा होता है और ऐसा बोलते हैं कि आपका body जो है वो movement में रहेंगा तो आपके emotion ठीक हो जाएंगे मतलब आपके motions में आप आजाएंगे movement में आप आजाएंगे तो आ I can do that मैं यह कर सकता हूं मतलब ऐसा चीज़े खुद करते हो जोर से बोलते हो मतलब इसी चीज़े करते तो आपका mood भी ठीक हो जाएगा तो हम ऐसा बोलते हैं कि भाई fake it till you make it आपको उदास लगता है तभी आप बहुत खुश है ऐसा भरता हो करो आपका depression ठीक हो सकता है तो meditation करो हम खुद के लिए time ही देते नहीं तो ऐसा time है कि जो अपनी हमने दिया हुआ है और फिर दूसरा बहुत ज्यादा isolation में भी रहने का नहीं है लोगों के साथ में रहते हो लोगों के लिए कुछ ना कुछ करते हो लोगों के लिए time देते हो तो depression नहीं होने में मत मदद हो तो आप एक काम करो अपने घर को ताला लगा और बाहर जाओ और वो लोगों के लिए काम करो जो लोग deprived है मतलब जिनको पैसा कम है जिनके resources कम है जो गरीव है जिनको कुछ मिलता ने उनके लिए काम करो आपका depression ठीक हो जाएगा तो लोगों के लिए खड़े रहो तो यह च प्रॉस्क्राइब करो यह आपको अच्छा लगा तो और उसमें बैल आइकओन आएंगा तो उसको भी आप कलिक करो ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले आएंगे आप लाइक करेंगे ना तो मुझे बी अच्छा लगेंगा मैं ज्यादा सा ज्यादा आपको वीडियो आपके लिए बनाते रहूंगा और आपको जो भी चीजों में वीडियो चाहिए वो आपके comment box में लालो मैं अगले वीडियो आप जो चाहे उसमें बना दूँगा सो हमारा जो मिशन है कि सब के लिए मानसिक स्वास्ते और विसन्मुक्त भारत उसमें लिए आपका हाथ ले गाएंगा थेंक्यू बिरेगा